पांच दिनों तक चलने वाले दिवाली महुत्सव का आज आखरी पर्व भाई दूज है भाई बहनों को समर्पे थी ये तेवहार भाईयों के अच्छे और सुखी जीवन की कामना के साथ मनाया जाता है इसी कड़ी में जम्मु कश्मीर के पुंच में इस्थानिय महिलाओं ने भारतिय सेना की रोमियो फोर्स के साथ भाई दूज का तेवहार मनाया वहां बहनों ने सभी सैनिकों को तिलक करके मिठाई खिलाई और उनकी पदोन्नती के साथ अच्छे जीवन की कामना की ये जो तेवहार है ये बहने जो है बाईयों की पुझा करती है उनकी लंबी उमर की कामना करती है और ये तेवहार सबसे पहले चला था सुरी देव के बेटा था यमराज और बेटी थी यमुना तो जब यमुना की यम्राज को याद आई तो उसने कहा कि यमुना तो गौलोक में है तो मैं जाके अपनी बेहन से मिलता हूँ वो जाके गौलोक में गया और यमना के घर जाके जब गया तो यमना ने उनकी पूजा की तिलक किया ये वही से ये भाईया दूजा ये चला है और पूजा बाईयों की चली है बहने जो है बाईयों की पूजा करते हैं तो इस दिन ये कहा गया है कि बाईयों को बहन के घर का जरूर खाना चाहिए यह जो खाएंगे तो इससे उनकी जितने भी पाप हैं वो दुल जाएंगे और इस दिन यमुना के किनारे जो बहन भाई शनान करते हैं वो सब्त लोक से उनमें उनका निवास होता है इस चीज को देखते हुए आज आज आप बाडल पर भाईयों को इस अपने अपने गरों में जाएं अपने बुच्चों के लिए और देश की रक्षा करके ये उच उच पदों पर जाएं भारत देश की सीमाव पर तैनाद भारती सेना के जवान तेवहार पर घर ना जाकर देश की रक्षा का बहार संभालते हैं भाई दूज के दिन बेहनों के हाथों से तिलक कराकर वहां मौजूद सेना के सभी जवान काफी खुश नज़र आए। पुंच राज़ारु युव युpa आई है और उन्हों ने हमारे को जो है भाई जैसा प्यार दिया है हमिına के बहुत आबारी जैसे कि हम साथ देश की रक्षा करते हैं और अपने बैनों की भी रक्षा करते हैं तो आज के इस अवसर पर जो ये बेने हमारे पास तिलक के लिए आई है हम इनके बहुत सुक्र गुजार है